आतंकी संगठन द रेजिस्टेंस फ्रंट ने 22 पत्रकारों को धमकाया है। 22 पत्रकारों को लेकर उन्हें स्यूडो जर्नलिस्ट कहा है और इन इसी आतंकी संगठन ने यह भी तय कर लिया है कि कौन पत्रकारिता कर रहा है और कौन पत्रकारिता नहीं कर रहा है। इन पत्रकारों को के ऊपर यह आरोप लगाए हैं कि वो देश की विभिन्न एजेंसियों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। कईयों के ऊपर आरोप ये लगाए गए हैं कि ये इंटेलिजेंस एजेंसीज के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। कईयों को एसटीएफ और पुलिस का सोर्स बताया है। कईयों को लेकर यह कहा गया है कि उन्हें आर्मी के कॉन्ट्रैक्ट्स मिले हुए हैं और कई औरों को लेकर यह कहा गया है कि ये देश की फौज का नैरेटिव चलाते हैं। एसटीएफ का सोर्स कईयों को बताया है, कईयों को पुलिस का सोर्स बताया है, कईयों को इसी तरीके से 22 जर्नलिस्टों को धमकाया गया है। इसमें स्ट्रिंगर भी हैं, इसमें पत्रकार भी हैं, सीनियर रिपोर्टर भी हैं, एडिटर इन चीफ भी हैं। लंबी चौड़ी चिट्ठी द रेजिस्टेंस फ्रंट ने लिखी और उसके ऊपर लिखा है चार्जशीट, और उस चार्जशीट में यह लिखा हुआ है कि ये आ, कुछ अखबार हैं जिन अखबारों को मुकम्मल तौर पर भारतीय एजेंसियों ने अपने कब्जे में कर लिया, इख्वानियों ने अपने कब्जे में कर लिया है। हमें बहुत सारे लोगों को लेकर जानकारी मिली है और हमने उसके बाद इन्वेस्टिगेशन की है, पड़ताल भी की है हमने कि वो भारत सरकार के साथ, भारतीय एजेंसियों के साथ और भारत के राजनेताओं के साथ मिले हुए हैं। और यह भी कहा गया कि कुछ लोगों को कश्मीर के ऊपर नैरेटिव बदलने का काम सौंपा गया है और बाकी लोगों को बाकी लोगों को भी कश्मीर को लेकर नैरेटिव बदलने के लिए कहा गया है। और उसके बाद उन्होंने ये कहा कि हमने बहुत सारे एडिटोरियल्स देखे, न्यूज स्टोरीज देखी जो पुलिस कंट्रोल रूम में और आर्मी हेडक्वार्टर में लिखी जाती हैं, उसके बाद वो इन पत्रकारों को भेजी जाती हैं जो पत्रकार उसके बाद इनको छापते हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि हम साफ करना चाहते हैं कि कोई भी अगर भारत सरकार के साथ जुड़ा हुआ मीडिया हाउस घाटी में होगा उसे बख्शा नहीं जाएगा। उसमें एक दो अखबारों के नाम और एक प्रसिद्ध चैनल का नाम भी लिखा गया है। और उसके बाद पत्रकारों को धमकी दी गई है और यह भी कहा गया कि एक और लिस्ट हम जल्द पब्लिश करने वाले हैं। आज नेशनल प्रेस डे है और नेशनल प्रेस डे के दिन आतंकियों की यह धमकी किस ओर इशारा करती है? आतंकियों की यह धमकी इस ओर इशारा करती है कि क्या कि शायद घाटी में एक वक्त ऐसा रहा है जिस वक्त में वाकई आतंकी घाटी का नैरेटिव कंट्रोल करते थे। वाकई आतंकवादी तय करते थे कि अखबार में कल छपेगा क्या, फ्रंट पेज की किसी पे किसकी खबर होगी, सेकंड थर्ड पेज की पे किसकी खबर होगी, सातवें आठवें पेज की किस पर किसकी खबर होगी। क्या ये सब कुछ घाटी की पत्रकारिता में आज आज से पिछले वाले कल में हुआ है?
क्या वाकई कभी आतंकी डिक्टेट करते थे टर्म्स? क्या आतंकियों के डर और भय में, भय के कारण एडिटोरियल अलग अलग अखबारों का अलग अलग तरीके से लिखा जाता था? क्या यही कारण था कि आतंकी बुरहान वानी का महिमा मंडन अखबारों में हुआ करता था? क्या यही कारण था कि अलगाववादी नेताओं की खबरें प्रोमिनेंस के साथ पहले पन्ने पर, तीसरे पन्ने पर और पांचवें और सातवें पन्ने पर लगा करती थी? क्या यही कारण था कि आतंकवादी और आतंकवादियों का साथ देने वाले और आतंकवादियों का समर्थन करने वाले लोग अखबारों के अंदर एडिटोरियल भी लिखा करते थे? क्या इसी को लेकर पिछले दिनों जम्मू कश्मीर पुलिस ने व्हाइट कॉलर टेररिज्म नाम की एक टर्म निकाली? उन्होंने कहा कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हैं तो प्रसिद्ध हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट और इंपॉर्टेंट जगहों पर काम कर रहे हैं, लेकिन ये आतंकवाद और अलगाववाद के समर्थक हैं। क्या इशारा इस ओर है कि आतंकियों को आज घाटी के 32-33 साल की आतंकवाद की ये जो हिस्ट्री है, इस 33 साल की आतंकवाद की हिस्ट्री में जब आतंकवाद शुरू हुआ, उस शुरुआती दौर में भी इसी डर और इसी खौफ से पत्रकारों को गुजरना पड़ा। कई पत्रकारों को निशाना बनाया गया और सिर्फ इतना ही नहीं, आतंकी पत्रकारों को किडनैप करके ले जाते, जो पत्रकार उनके मुताबिक काम नहीं करता उसको डराते और धमकाते, उसको बोलते कि आप हमारे मुताबिक काम नहीं कर रहे हो, आपको बख्शा नहीं जाएगा। क्या यही वजह थी कि आतंकियों ने राइजिंग कश्मीर के संपादक सैयद शुजात बुखारी शहीद के ऊपर आतंकी हमला किया और उन्हें शहीद कर दिया? क्या वही यही वजह है कि अन्य कई और पत्रकार हैं जिन पत्रकारों को धमकियां देने का, डराने का काम आतंकी करने की कोशिश कर रहे हैं? आज नेशनल प्रेस डे है। उम्मीद और तवक्का तो यह थी कि इन आतंकियों की इस धमकी के बाद घाटी के अखबारों में इसके ऊपर एडिटोरियल आएंगे। घाटी के बुद्धिजीवी फेसबुक और सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके इसके ऊपर एडिटोरियल लिखेंगे, इसके ऊपर अपनी चिंता चिंता जाहिर करेंगे और चिंता ही नहीं जाहिर करेंगे बल्कि लिखित रूप में आतंकवादियों को यह कहेंगे कि तुम्हारे डराने और धमकाने के दिन चले गए, प्रशासन बदल चुका है, सरकार बदल चुकी है, हालात बदल चुके हैं और भारत सरकार का मिजाज भी आतंकवाद के प्रति बदल चुका है। इस बदले हुए माहौल में तुम्हारी धमकियां और तुम्हारे ये जो गीदड़ भपकियां हैं, इनसे होने वाला कुछ नहीं है। भारत सरकार इन तमाम चीजों का नोटिस ले रही है और जिन लोगों ने चिट्ठी लिखी है वो भी जल्द सलाखों के पीछे होंगे या वो भी जल्द अपने अंजाम तक पहुंच जाएंगे, ये सुनिश्चित है, ये भारत सरकार ने ऑलरेडी तय कर रखा है। लेकिन अब आज जिन पत्रकारों को धमकी दी गई, इसमें से पांच पत्रकारों ने इस्तीफा दिया है।
और पांच पत्रकार इसलिए छोड़कर चले गए क्योंकि वो जानते हैं कि जिस तरह का माहौल घाटी में है, उस माहौल के बीच में आतंकवादियों की ये धमकी और उसके बाद जिस तरीके से आतंकियों ने अल्पसंख्यक समुदाय को, कश्मीरी पंडित समुदाय को और हर उस आवाज को वो निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो आवाज उनकी भसना करती है, जो आवाज सिर्फ भसना ही नहीं करती बल्कि जो आवाज दो टोक अल्फाज में उनको ये कहती है कि तुम्हारी अब चलेगी नहीं, तुम्हारे अब कोई सुनेगा नहीं, जो तुम्हारे आका थे, जो तुम्हारे जिनके शह पर तुम लोग चला करते थे, जो अलगाववादी नेता जिन्होंने कश्मीर को जहन्नुम बना रखा था, उन तमाम अलगाववादी नेताओं ने अलगाववाद छोड़ दिया और वो अब अलगाववाद के खेमे में तो हैं, लेकिन उनकी जमीन पर घाटी में सुनने वाला कोई बाकी नहीं रहा है। इसी तरीके से तुम्हारा हाल भी यही होगा। ये सब कुछ भारत सरकार ने ऑलरेडी सुनिश्चित किया है, साफ किया है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा बड़ी बार कह गए कि अब आतंकवादियों के साथ किसी किस्म का कोई समझौता नहीं, बल्कि अब स्थायी शांति घाटी में स्थापित की जाएगी और स्थापित वो दमखम के साथ और दलबल के साथ की जाएगी। लेकिन पत्रकारों को धमकाने का मतलब यह हो गया कि पत्रकार इसका मतलब अपना काम सही ढंग से कर रहे हैं, आतंकवादियों के प्रोपेगेंडे को, आतंकवादियों का जो एजेंडा है उसको विफल कर रहे हैं। उनकी सच्चाई अब दुनिया के सामने आ रही है। अब अखबारों में आतंकियों का महिमा मंडन होना बंद हो गया है। अब अखबारों में आतंकी आतंकियों के परिवारों का और परिजनों का महिमा मंडन होना बंद हो गया है। इसके चलता चलते ऐसा लग रहा है जब सभी तरफ से शिकंजा कस गया है, वो एक रास्ता जिस रास्ते से आतंकी हीरो के जैसे लोगों के बीच में पेश होते थे, वो रास्ता भी अब बंद हो चुका है। उसके चलते फ्रस्ट्रेशन में आकर आतंकवादियों ने ये TRF ने ये जो चार्जशीट निकाली है, इसमें 22 पत्रकारों के नाम लिखे हैं और इन तमाम पत्रकारों को एजेंट बताया है, इन तमाम पत्रकारों की भर्त्सना की है। साफ तौर पर यह दर्शाता है कि आतंकी एक्सट्रीम फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं। उसी फ्रस्ट्रेशन में जब उनसे कुछ नहीं हो पा रहा, वो पत्रकारों को धमकी देने का काम कर रहे हैं।